Hello everyone, welcome to Seekho CA student. मेरा नाम है आशीष। आज हम बात करेंगे टाइम ऑफ सप्लाई की। अच्छा, टाइम ऑफ सप्लाई है ना, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। पेमेंट अगर मैं बात करूँ टाइम ऑफ सप्लाई या प्लेस ऑफ सप्लाई, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। कभी कभार पेपर में एक आ जाता है, कभी कभार दोनों ही आ जाते हैं, और दोनों जब आते हैं ना तो दस से बारह नंबर के आते हैं। चार नंबर क्वेश्चन, छः नंबर क्वेश्चन, एमसीक्यू में दो दो मार्क्स के क्वेश्चन, ये बहुत नॉर्मल है टाइम ऑफ सप्लाई और प्लेस ऑफ सप्लाई के लिए तुम्हारे दिमाग को कंफ्यूज करने के लिए। लेकिन मैं एक पेज में इस टाइम ऑफ सप्लाई को आज ऐसा पढ़ाऊंगा कि आपके सारे क्वेश्चन हो जाएंगे और मैं क्वेश्चन आंसर भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट साथ में करवाऊंगा। देखो, दो केसेस होते हैं, गुड्स या सर्विस। पहली बात, टाइम ऑफ सप्लाई में सारी लड़ाई है ना कंप्लीशन डेट, इनवॉइस डेट और पेमेंट डेट की होती है, क्योंकि ये डेट अगर पता चल गई ना तो तुम्हें पता चल जाएगा कि किस महीने में GST कटना है। पहली बात, सारी लड़ाई इनवॉइस डेट और पेमेंट डेट की होती है, लेकिन कंप्लीशन भी बीच में कभी कभार आता है और कब आता है मैं बताऊंगा। देखो, दो होते हैं, एक तो होता है गुड्स और एक होता है सर्विस। गुड्स जब सप्लाई हो रहे हैं तो नॉर्मल केस में इनवॉइस और लास्ट डेट, जो ड्यू डेट होगी इनवॉइस की, which ever ही अर्लियर, वो हमारा टाइम ऑफ सप्लाई बन जाएगा। अब बात ये होती है कि भाई लास्ट डेट, ड्यू डेट ये कब होती है? इनवॉइस तो जब कटा होगा ठीक है, लेकिन लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस कब होता है ये तो हमें निकालना पड़ेगा। तो मूवेबल गुड्स के केस में जब रिमूवल डेट हुईगी, सप्लायर के यहाँ से गुड्स रिमूव हुआ, वो ले लेंगे हम रिमूवल डेट, और इमूवेबल के केस में जब वो अवेलेबल हो जाएगा वो हम ले लेंगे लास्ट डेट। तो अगर लास्ट डेट हमारी जो आएगी या फिर इनवॉइस सच में जिस दिन कटा है, जो भी अर्लियर होगा वो हम गुड्स के केस में ले लेंगे। सर्विस के केस में क्या होगा? सर्विस के केस में भाई दो चीज़ें देखनी है बस तुम्हें कि क्या इनवॉइस आपका टाइम पे इशू हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर टाइम पे इशू हुआ है तो इनवॉइस और पेमेंट which ever is earlier. अगर इनवॉइस टाइम पे इशू नहीं हुआ है तो इनवॉइस को कर दो बाय बाय। फिर क्या बचा? कंप्लीशन और पेमेंट। तो कंप्लीशन और पेमेंट which ever is earlier. अच्छा, इनवॉइस टाइम पे इशू हुआ है कि नहीं हुआ है वो कैसे पता चलेगा? तो इनवॉइस का देख लीजिए, जब आपकी सर्विसेज कंप्लीट हुई हैं तो विद इन थर्टी डेज अगर इनवॉइस इशू हो गया तो इनवॉइस टाइम पर है। और बैंक के केस में 45 डेज है, वैसे बैंक का केस आता नहीं है पेपर में, लेकिन फिर भी याद करवा रहा हूँ। तो 30 डेज देखने हैं कि कंप्लीशन की 30 डेज के अंदर अंदर अगर इनवॉइस मिल गया तो ऑन टाइम है, तो इनवॉइस और पेमेंट which ever is earlier, और नहीं है तो कंप्लीशन और पेमेंट which ever is earlier. अच्छा, एक छोटी सी चीज़ है यहाँ पर मैंने नोट लिखा है, वैसे पेपर के इररेलिवेंट है, ऐसा क्वेश्चन रेयरली आएगा कि अगर सर्विस एक जनवरी और दो जनवरी को दी गई है तो कंप्लीशन डेट कब होगी? तो कंप्लीशन डेट दो जनवरी होगी जब लास्ट मतलब कंप्लीट होती है सर्विस, हम एक जनवरी नहीं लेंगे, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया। हम आरसीएम की तरफ आ जाते हैं। अगर आरसीएम का केस हुआ तो क्या हुआ? देखो, आरसीएम अलग-अलग सर्विसेज पे लगती है, हमें पता है। अब मैं मान रहा हूँ कि मैं रिसिपिएंट हूँ, ठीक है, तो मैं रिसिपिएंट हूँ तो भैया मैं गुड्स के केस में क्या लूँगा टाइम ऑफ सप्लाई? तो जिस दिन मुझे गुड्स रिसीव हुए या जिस दिन मैंने पेमेंट करी या फिर जिस दिन thirty first day from invoice, मतलब जिस दिन मेरे को इनवॉइस, मतलब इनवॉइस में जो डेट लिखी है उससे थर्टी फर्स्ट डे, तो which ever is earlier. लेकिन सर्विस के केस में गुड्स रिसीव, सर्विस रिसीव तो भूल जाओ, सीधा पेमेंट डे या सिक्सटी फर्स्ट डे। अब देखो यहाँ पर रिसीव वाला नहीं है तो हम यहाँ पर टाइम भी डबल लेंगे, तो sixty first day from the invoice. अच्छा, ये सिक्सटी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट ये क्या होता है? देखो, जिस दिन आपका इनवॉइस की डेट है, जैसे मान लो एक जनवरी है तो एक जनवरी के बाद थर्टी फ़र्स्ट डे कितने होंगे? देखो एक जनवरी के बाद, ठीक है, इनवॉइस डेट थी एक जनवरी, तो एक जनवरी के बाद जनवरी में कितने दिन बचे? तीस दिन बचे, ठीक है, तीस दिन। और इकतीसवां दिन क्या होगा? एक फरवरी, तो एक फरवरी यहाँ पर हमारा थर्टी फ़र्स्ट डे बन जाएगा एक जनवरी के बाद, ठीक है, ऐसे गिनना होता है। इसके बाद आते हैं कॉन्टिन्यूस सर्विसेज में। भाई देखो गुड्स के केस में कॉन्टिन्यूस सर्विस का अगर केस आ गया पेपर में, ये भी क्वेश्चन आता है और इसका क्वेश्चन मैं एक प्रैक्टिस भी करवाऊंगा। देखो इसमें क्या होता है, अगर कॉन्टिन्यूस के केस में, अगर देखो गुड्स के केस में कॉन्टिन्यूस सब, आ, मतलब सप्लाई हो रही है, जैसे मान लो कई बार होता है कि हमारा जो गुड है वो एक मार्च, एक अप्रैल, फिर उसके बाद एक सितंबर को आया, ऐसे कॉन्टिन्यूसली आ रहा है, ठीक है, तो कैसे निकाले टाइम ऑफ सप्लाई? तो देखो ईजी है। उस केस में क्या होता है, हमें आंसर में कैसे प्रेजेंट करना है वो मैं बता रहा हूँ। पहले हमें लिखना है कि जो टाइम ऑफ सप्लाई गुड के केस में होती है ना, वो होती है इनवॉइस इशू या फिर due date of invoice whichever is earlier, ये तो हमें भी पता है। लेकिन इशू, फिर इनवॉइस इशू कब होगा? इनवॉइस इशू होगा पेमेंट या statement which ever is earlier. याद कर लो, पेमेंट या statement which ever is earlier, याद कर लिया। अब देखते हैं क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन ये था कि अगस्त पाँच, सितंबर पाँच और अक्टूबर छः को दो दो लाख की पेमेंट गई है, ठीक है। तीन अक्टूबर को मैंने एक स्टेटमेंट बनाई जिसमें मैंने बताया कि two lakh fifty six thousand unpaid है, ठीक है, सितंबर का, ठीक है, ये क्वार्टरली मैंने बनाई। फिर सत्रह अक्टूबर को पेमेंट रिसीव हो गई फिफ्टी सिक्स थाउजेंड की, ठीक है, दो लाख अभी भी अनपेड है, मतलब नहीं उससे। तो अब मैं क्या आता हूँ, सबसे पहले मैं आता हूँ कि इशू, इनवॉइस इशू कब होना चाहिए। पहले तो मैं अपने क्वेश्चन में ये लिख दूंगा कि भाई इनवॉइस, हम टाइम ऑफ सप्लाई देखते हैं इनवॉइस पे कि इनवॉइस या फिर due date of invoice whichever is earlier, वो मैं गुड्स के केस में देखता हूँ। लेकिन इनवॉइस इशू होगा कब, ये भी बताना है मुझे इस केस में। तो इनवॉइस इशू होगा कब, आप अगर देखेंगे तो देखो इनवॉइस कब इशू होगा, पेमेंट या फिर statement which ever is earlier. देखो पाँच अगस्त के महीने की अगर देखो तो पाँच अगस्त को पेमेंट हो गई, तो पाँच अगस्त ही हमारा इनवॉइस डेट बन जाएगा। इनवॉइस अब इस डेट तक इशू हो जाना चाहिए, ठीक है। ये ड्यू डेट ऑफ इनवॉइस हो गया, और ड्यू डेट ऑफ इनवॉइस जो होगा वही तुम्हारा क्या नाम है, टाइम ऑफ सप्लाई बन जाएगा, सिंपल सी चीज़ है। तो ठीक है, और सितंबर का देखेंगे तो ये भी पाँच सितंबर को हो रहा है, सितंबर में और कुछ नहीं हो रहा है। लेकिन अक्टूबर की देखेंगे तो छः अक्टूबर को पेमेंट आई है, लेकिन पेमेंट से पहले तो स्टेटमेंट ही आ गई। तो हम देखो दो लाख का यहाँ पर, दो लाख का यहाँ पर, और यहाँ पर two lakh fifty six thousand का यहाँ पर, तो ये पहले डेट आ गई, तो इस डेट को हम वो ले लेंगे, क्या नाम है अपना, ड्यू डेट ऑफ इनवॉइस ले लेंगे, और ये ड्यू डेट ऑफ इनवॉइस बन जाएगा, तो यही हमारा टाइम ऑफ सप्लाई बन जाएगा। इस क्वेश्चन में यही है। अगर आप इस क्वेश्चन को पढ़ना चाहते हो तो पॉज करके पढ़ लीजिए।
बस इतना ही आंसर था हाँ इसका, ठीक है। तो ये पॉज करके आप पढ़ सकते हैं। अब आते हैं सर्विसेज पे। देखो सर्विसेज पे क्या होता है, सर्विसेज में एक ही क्वेश्चन आएगा, वैसे इसमें दो तरीके के होते हैं, एक तो होता है पेमेंट लिंक्ड, एक होता है not payment linked. Payment linked वाला केस बता रहा हूँ, समझ लो, फिर मैं बाद में बताता हूँ ये होता क्या है। देखो सर्विस के केस में अगर कॉन्टिन्यूस सप्लाई ऑफ सर्विस हो रही है तो देखना है इनवॉइस टाइम पे है कि नहीं है। देखो इनवॉइस टाइम पे होता है तो मैंने क्या बताया था, इनवॉइस डेट और payment date whichever is earlier होता है। इनवॉइस टाइम पे नहीं होता है तो इनवॉइस को तो कर दो बाय बाय, फिर बचता है पेमेंट और completion which ever is earlier, इसमें भी यही होता है। लेकिन हम जो इनवॉइस है ना वो थर्टी या फोर्टी फाइव डेज वाला नहीं देखेंगे, हम यहाँ पर इनवॉइस ऑन टाइम और इनवॉइस और not on time देखना है तो ये देखेंगे क्या वो ऑन और before completion of service issue हुआ है कि नहीं हुआ है। यहाँ पर कंप्लीशन ऑफ सर्विस की बात आ जाएगी, यहाँ पर तीस पैंतालीस दिन नहीं देखने हैं, यहाँ पर कंप्लीशन ऑफ सर्विस देखनी है, क्या उससे पहले इनवॉइस इशू हो गया तो ऑन टाइम है, अगर उसके बाद इशू हुआ तो आपका ऑन टाइम नहीं है, ठीक है, तब ये देखना है, फिर ये देखना है। ये होता है पेमेंट लिंक के केस में, यही आएगा पेपर में क्वेश्चन अगर आ गया तो। वैसे कॉन्टिन्यूस सप्लाई का सर्विस का आता नहीं है, अगर आ गया तो यही आएगा। अगर not linked वाला होता है ना तो इसकी time of supply before payment date होती है, उसको इग्नोर करो, वैसे आता नहीं है, बस प्रोविजन है तो बता दिया। अब देखो एक क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो क्वेश्चन में क्या था, कॉन्टिन्यूस सप्लाई ऑफ सर्विस का क्वेश्चन है। इसमें क्या हुआ है, यहाँ देखो, ये बस ये वाला पार्ट देखो, एक बिल्डिंग बना रहे थे, इनिशियल बुकिंग करी और उसकी कंप्लीशन डेट है दो सात, ठीक है, इनवॉइस इशू किया दो सात को, तो ऑन टाइम है, ऑन टाइम इशू कर दिया ना, ऑन और बिफोर कंप्लीशन ऑफ सर्विसेज कर दिया, ऑन टाइम है। तो भाई अगर इनवॉइस ऑन टाइम है तो इनवॉइस और payment whichever is earlier, तो भाई यही डेट है, वैसे बात दोनों ही तीनों तीनों ही सेम है, तो यही डेट हो गई, तो ये डेट हम टाइम ऑफ सप्लाई में ले लेंगे। फिर नेक्स्ट देखते हैं पंद्रह तीन, पंद्रह तीन को हमारी कंप्लीट हो गई है सर्विस, ठीक है, बाईस तारीख को हमने इनवॉइस इशू किया, तो भाई साहब ये तो ऑन टाइम किया ही नहीं है। अब ऑन टाइम किया नहीं है तो क्या देखेंगे, कंप्लीशन और payment whichever is earlier, तो भाई कंप्लीशन हमारी डेट हो गई क्योंकि यही अर्लियर है। फिर उसके बाद देखा बीस तारीख को कंप्लीट हुई, लेकिन अगले महीने की चौबीस तारीख को ये महान इनवॉइस दे रहा है, तो मतलब ऑन टाइम नहीं है, तो नहीं है तो कंप्लीशन डेट और payment date whichever is earlier, तो यहाँ पर भी कंप्लीशन डेट हो गई। इसके बाद हंड्रेड परसेंट जब बिल्डिंग कंप्लीट हो गई तो वो हुई तीस नौ को, तीस नौ को, और इनवॉइस भी तीस नौ को इशू हो गया, मतलब ऑन टाइम है। अब ऑन टाइम है तो फिर क्या करेंगे, इनवॉइस और payment which ever is earlier, तो यहाँ पर पेमेंट अर्लियर है तो पेमेंट डेट हो जाएगी, तो यहाँ पर time of supply payment date बन जाएगी, तो यहाँ पर टाइम ऑफ सप्लाई अलग अलग डेट पे बनेगी, ठीक है। कॉन्टिन्यूस सर्विस के केस में ऐसे ही कॉन्टिन्यूस कॉन्टिन्यूस जो गुड्स होते हैं उनकी सप्लाई होती है उसमें भी अलग अलग डेट में होती है, जैसे हमने फोर्थ क्वेश्चन में देखा था। तो ऐसे इस क्वेश्चन को करना है। अगर आप इसका आंसर पढ़ना चाहते हैं तो आप यहाँ पढ़ सकते हैं, ठीक है।
पॉज करके पढ़ लेना। तो मैंने आपको ये सिखा दिया, ये ऊपर का पार्ट, ठीक है, डन। आगे बढ़ते हैं। अब मैं ना कुछ नोट्स की तरफ आ जाता हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के लिए। ये नोट्स अगर तुम्हें नहीं आते तो तुम्हें इस चैप्टर की बहुत बड़ी कमी है। देखो पहला है चेंज ऑफ टैक्स रेट। अगर टैक्स रेट में चेंज हो गया तो क्या होगा? देखो देखो टैक्स रेट का चेंज ये है, इसे चेंज बोलते हैं मैथ्स में, ठीक है, ये चेंज है। अब मान लो यहाँ पर पहले बारह परसेंट लग रहा था, बाद में अठारह परसेंट लग रहा है। मैं लिख देता हूँ यहाँ बारह परसेंट था, बाद में अठारह परसेंट है। अब बात ये आती है कि भाई टैक्स रेट हम कौन सा लगाएँ, कब मानी जाएगी कंप्लीशन डेट, मतलब कब मानी जाएगी टाइम ऑफ सप्लाई। तो देखो इधर क्या करना है, ये गुड्स और सर्विस दोनों के केस में होता है चेंज ऑफ टैक्स रेट, ठीक है, मैं लिख देता हूँ गुड्स और सर्विस के केस में होता है। तो इसमें देखो टाइम ऑफ सप्लाई कब माना जाएगा, चेंज के पहले भी कंप्लीट हो सकती है सर्विसेज या गुड्स, मतलब सप्लाई कंप्लीट कब हो सकती है, चेंज से पहले भी हो सकती है, चेंज के बाद भी हो सकती है, ठीक है, ये याद रखना। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो चेंज के साथ हो उसको हम टाइम ऑफ सप्लाई बना देंगे। या तो तुम्हारा मतलब ये मैं बात कर रहा हूँ इसकी इनवॉइस की और पेमेंट की, जो तुम्हारे कंप्लीशन के साथ हो उसको बना देंगे हम टाइम ऑफ सप्लाई। अगर दोनों ही कंप्लीशन के साथ नहीं है तो हम जो भी अर्लियर होगा उसको बना देंगे। अच्छा मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं एक बार दिखा देता हूँ, ये देखो, अ, ये विशाल बत्तर सर का चार्ट है, उसमें से देख लेते हैं। हम्म, यहाँ देखो, यहाँ पर क्या हुआ है, चेंज है ना कंप्लीशन से पहले हो गया है। ये आपका ये सॉरी चेंज, सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, चेंज कंप्लीशन है ना चेंज से पहले हो गया, ये चेंज है, ये कंप्लीशन पहले हो गया, ये वो वाले केसेस में बता रहा हूँ। देखो पहले हो गया है तो यहाँ पर है ना इनवॉइस और पेमेंट दोनों ही साथ में नहीं है, तो which ever is earlier, तो ये इनवॉइस डेट ले लिया। ऐसे ही चेंज से पहले है यहाँ पर भी, अ, कंप्लीशन, लेकिन दोनों ही साथ में नहीं है, तो which ever is earlier इन दोनों में से ले लेंगे, तो वो थी पेमेंट डेट यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट केस देखेंगे। नेक्स्ट केस में ये चेंज के पहले हमारी सप्लाई वो हुआ है कंप्लीशन, और कंप्लीशन के साथ में इनवॉइस है तो इनवॉइस डेट हो जाएँगे। मैंने क्या बोला था, सबसे पहले देखना है कि कंप्लीशन के साथ कौन सा है, इनवॉइस डेट है इनवॉइस डेट हो जाएगा, कंप्लीशन के साथ कौन सा है, यहाँ पर पेमेंट डेट है तो payment date time of supply हो जाएगा, सिंपल है, ठीक है। ऐसे ही देखो चेंज, चेंज के बाद यहाँ पर चेंज है, चेंज के बाद अगर कंप्लीट हो रही है तो देखो कंप्लीट के साथ जो है वो टाइम ऑफ सप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर देखो कंप्लीट के साथ कुछ भी नहीं है तो which ever is earlier हो जाएगा पेमेंट और इनवॉइस में से, तो यहाँ पर इनवॉइस हो गया पहले, ठीक है। यहाँ पर चेंज के से पहले है दोनों, तो दोनों में से which ever is earlier, तो यहाँ पर पेमेंट डेट हो जाएगी टाइम ऑफ सप्लाई। ऐसे यहाँ पर चेंज के, के चेंज के बाद हमारी कंप्लीशन हुई है, कंप्लीशन के साथ इनवॉइस है, ठीक है। यहाँ देखेंगे बाद में कंप्लीशन के साथ इनवॉइस है, ये इनवॉइस यहाँ भी हो सकता था यहाँ भी, लेकिन चेंज के बाद है तो ये टाइम ऑफ सप्लाई इनवॉइस बन जाएगा। ये बहुत सिंपल था केस, ठीक है। तो ऐसी क्वेश्चंस कर लेना, समझ आ जाएगा आपको। इसके बाद में एक, एक आगे चलते हैं। अच्छा ये पहले मैं सिखा देता हूँ कि पेमेंट डेट क्या होती है। देखो पेमेंट डेट होती है, लोगों को कई बार है ना पेमेंट डेट में भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। पेमेंट डेट क्या होती है, बुक एंट्री, मैं रिसीवर हूँ, ठीक है, मेरे को गुड्स रिसीव हो रहे हैं, सर्विस रिसीव हो रही है। अगर जिस दिन मैं बुक एंट्री करूँगा अपनी कि हाँ मेरे को मैंने पेमेंट कर दी है, या फिर मेरे बैंक से जिस दिन डेबिट हो जाएगा। अच्छा, कई बच्चे बोलते हैं डेबिट क्या हो रहा है, भाई बैंक में केस में उल्टा होता है ना, डेबिट मतलब पैसा कम हो रहा है और क्रेडिट मतलब पैसा बढ़ रहा है, ये तो पता होगा। ये पता नहीं बच्चे क्यों कंफ्यूज होते हैं इस पॉइंट में। तो debit in the bank of receiver या फिर book entry of the receiver whichever is earlier, तो वो हमारी पेमेंट डेट होगी, ठीक है। तो ये पेमेंट डेट के केस में कभी कभार होगा, तो ये समझ लेना कि पेमेंट डे किस दिन होती है, तो whichever is earlier, book entry या फिर debit in the bank account of receiver. अच्छा, अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? देखो कई बार क्या होता है, बुक एंट्री मैंने करी, मतलब मैं रिसीवर हूँ, मैंने बुक एंट्री करी, या मेरे बैंक में डेबिट हुई, उसके बीच में, उसके बीच में चेंज हो गई रेट, समझ रहे हो? मतलब मेरे आंसर में ना time of supply date of payment ही आ रहा था, लेकिन बीच में ही चेंज हो गई, तो अब मैं क्या मानूं, मैं बुक एंट्री मानूं कि ये मानूं? इधर तो बोल दिया which ever is earlier, तो मैं क्या मानूं? तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है, ऐसा नहीं है कि अब which ever is earlier हो गया तो which ever is earlier भैया ये बुक एंट्री है तो चलो यहाँ पर जो रेट एग्जिस्ट कर रही थी वो ले लो। नहीं, इस केस में डिफरेंस है, बस इसी केस में डिफरेंस है। इसमें क्या होगा, चेंज के बाद और डेबिट इन द बैंक से पहले, ठीक है, चेंज के बाद और डेबिट इन द बैंक से पहले देखेंगे, डिफरेंस जो है वो चार दिन से ज़्यादा का है तो डेबिट इन द बैंक देख लेंगे, और डिफरेंस अगर चार दिन से कम का है तो बुक एंट्री डेट देख लेंगे, ठीक है। ये मैंने चार्ट के माध्यम से समझा दिया, आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा। एक इसका क्वेश्चन भी है, वो भी देख ही लेते हैं यार साथ में। हाँ देखो क्वेश्चन क्या था, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन लगा मुझे। देखो यहाँ चेंज हो रहा था, क्वेश्चन को गोली मारो, मेरा डायग्राम देख लो, चेंज, चेंज सोलह आठ को हो रहा था, ठीक है, ये कंप्लीशन हो गया दस आठ को, और इनवॉइस है यहाँ पर। देखो अब चेंज से पहले कंप्लीशन हो गया, तो कंप्लीशन के साथ जो भी होगा वही हमारा टाइम ऑफ सप्लाई बन जाएगा, इनवॉइस को तब गोली मार दो। तो कंप्लीशन के साथ में हमारा था पेमेंट डेट, तो हम पेमेंट डेट को बना लेंगे टाइम ऑफ सप्लाई। मैंने कहा रुको रुको रुको, अब जब बैंक में मतलब सॉरी हम बुक्स में जब एंट्री कर रहे हैं और क्रेडिट को हो रहा है बैंक में, उन दोनों के बीच में हो रहा है चेंज, तो भैया ये तो चे-, वो दूसरा वाला केस है। तो इसमें क्या करेंगे, जिस दिन चेंज हो रहा है तब से लेकर क्रेडिट तक, मतलब मेरे बैंक में जब क्रे-, सॉरी डेबिट हुआ है, डेबिट लिखना चाहिए, मैंने क्यों लिखा है क्रेडिट, तो डेबिट के केस में कितने दिन का गैप है, देखा तो यहाँ तो एक ही दिन का गैप है जो कि चार दिन से कम है, तो ये वाली डेट आ जाएगी ग्यारह आठ, तो आंसर जो हो जाएगा ना वो ग्यारह आठ, यहाँ टाइम ऑफ सप्लाई निकलेगा, इस दिन जो रेट होगी मतलब चेंज से पहले वाली वो आपकी लग जाएगी। तो ये आसान था, ये ज़्यादा मुश्किल नहीं था, ठीक है। इसके बाद चलते हैं एडवांस रिसीव। अच्छा, एडवांस रिसीव का भी टाइम ऑफ सप्लाई में बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि कई बार होगा कि एडवांस मिला है आपको पेमेंट, जो पेमेंट मिली है वो एडवांस में मिली है, तो क्या करें। देखो गुड्स के केस में नॉर्मल जो कैटेगरी होती है ना, ये वाली नॉर्मल कैटेगरी, ठीक है, इस केस में भाई साहब कोई भी एडवांस आए उसको इग्नोर मार दो, कोई मतलब नहीं है। हम तो भैया इनवॉइस डेट और अपना last date of invoice date whichever is earlier ही देखेंगे, हमें कोई मतलब नहीं है एडवांस पेमेंट से, पेमेंट से तो कोई मतलब ही नहीं है। लेकिन सर्विसेज देखो बहुत, और सर्विसेज के केस में लेना देना है एडवांस से, जब एडवांस रिसीव हुआ, जितना भी पार्टली रिसीव हुआ, हम उसको टाइम ऑफ सप्लाई में कंसीडर करेंगे। और आरसीएम के केस में भी चाहे गुड्स हो चाहे सर्विस हो, दोनों में करेंगे, बस एक गुड्स के नॉर्मल केस में नहीं करेंगे। ऐसा क्यों होता है, देखो ध्यान से देखो, यहाँ आरसीएम का केस है, नॉर्मल केस है। क्या आपको यहाँ पर ये इनवॉइस डेट और लास्ट डेट और ड्यू डेट में normal case whichever is earlier में नॉर्मल केस में दिखाई दे रहा है पेमेंट डेट? कहीं पेमेंट डेट का रोल है यहाँ पर, तो यहाँ पर पेमेंट डेट इग्नोर मार दो एडवांस अगर मिल गया तो। लेकिन यहाँ पर पेमेंट डेट का इग्नोर रेलिवेंस है तो यहाँ पर हम एडवांस अगर पेमेंट मिला है तो कंसिडर करेंगे। ऐसे ही आरसीएम में भी पेमेंट डेट का गुड्स में भी रेलिवेंस है तो यहाँ पर भी कंसिडर करेंगे, और सर्विसेज में तो पहले से ही है तो यहाँ भी करेंगे। तो मैंने क्या बताया, एडवांस के केस में बस नॉर्मल कैटेगरी ऑफ गुड्स में अगर आपको एडवांस मिला है तो कंसिडर नहीं करेंगे। मैंने आपको रीज़न भी बता दिया, काफ़ी टीचर ये रीज़न नहीं बताते। देखो अब आरसीएम, मैंने ये छो, अब छोटी मोटी बातें कर लेते हैं। जैसे आरसीएम हमें पता है कौन कौन सी उस पर लगता है, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन जो टाइम ऑफ सप्लाई में आरसीएम में पूछे जाते हैं ना, वो यही होते हैं कि तुमने कोई सर्विस इंपोर्ट करी जो कि नॉन टैक्सेबल टेरिटरी से टैक्सेबल टेरिटरी में हुई, मतलब हमारे देश में हुई, और ऑनलाइन रिसिपिएंट होना चाहिए। तो ऑनलाइन रिसिपिएंट के केस में ये लिख देना आंसर में ऑनलाइन रिसिपिएंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बस इस केस में मतलब आरसीएम लग जाएगा। तो बस ये वाला केस याद रखना। वैसे तो सारे ही केस आरसीएम के तुम्हें आने चाहिए, तुम्हारे फाइनल का पार्ट है, बट ये वाला केस ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। अच्छा, एक छोटी सी चीज़ एक क्वेश्चन में मैंने देखी थी, ये भी आ सकता है कि गुड्स है और सर्विसेज है। देखो जो जब हम बुक प्रिंट करते हैं, मैं प्रिंटर वाला हूँ तो मैं कोई बुक प्रिंट करता हूँ, मेरे को बोला कि इतनी बुक्स प्रिंट करनी है, तो ये मेरी सर्विसेज है, मैं सर्विसेज दे रहा हूँ अपनी, मैं कोई गुड सप्लाई थोड़ी ना कर रहा हूँ। लेकिन मेरे को किसी ने बोला है एनवेलप प्रिंट करनी है, तो मैंने कहा भैया कैसा एनवेलप चाहिए, उसने कहा ऐसे चाहिए, उसको ऐसे होना चाहिए, उसमें ऐसे डिज़ाइंस होने चाहिए, उसमें मेरी मेहनत लगेगी, तो मैं एक तरीके से उसको एक गुड दे रहा हूँ, मैं कोई सर्विस नहीं दे रहा। देखो इसके पीछे क्या लॉजिक है क्या लॉजिक नहीं है, तुम याद कर लो, अच्छा होगा। एक वाउचर का केस बता देता हूँ कि अगर मान लो सप्लाई आइडेंटिफाइबल है, कि हमें पता है कि सप्लाई वाउचर के केस में हो, पता है कि सप्लाई आइडेंटिफाइबल है, तो इशू डेट ले लेंगे, दो आई क्यों लिखी है, इशू डेट लिख देंगे, और अदर के केस में रिडम्पशन डेट लेंगे। जैसे इसका एक एग्जांपल दे देता हूँ, मान लो मेरे बड़े वाले एम्प्लॉयर ने छोटे छोटे एम्प्लॉयज़ को अपने एक वाउचर दिया कि ये खाना खाने का वाउचर है और तुम्हें डेली है ना लंच अब घर से नहीं लाना है, इस वाउचर को रिडीम करवाना है। तो एक जनवरी को वो वाउचर दिया। हमें पता है कि भाई साहब पूरे महीने में बंदे लेंगे ही लेंगे, वाउचर रिडीम करेंगे ही करेंगे, ठीक है। तो जब पता है आइडेंटिफाइबल है तो एक जनवरी को ही इशू डेट को ही तुम वाउचर की टाइम ऑफ सप्लाई मान लो। ये कंपनीज के केस में होता है, वैसे ये प्रैक्टिकल लाइफ में बता रहा हूँ।
कि कब लें तो तब ले लेते हैं। अदर केसेस में तो रिडम्पशन डेट ले लेते हैं, जैसे कि मान लो कुछ वाउचर मिल गए हमें, मैजिक पिन पे वाउचर मिल जाते हैं, पेटीएम पे वाउचर मिल जाते हैं। अब हम हमेशा थोड़ी ना रिडीम करते हैं, तो जिस दिन रिडीम करेंगे ना उस दिन वो लोग टाइम ऑफ सप्लाई लेंगे, सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। इसी के साथ टाइम ऑफ सप्लाई खत्म हो गया। कोई भी डाउट हो तो मेरे से नीचे पूछ लेना कमेंट बॉक्स में, ठीक है। इसके साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।